नमस्कार, Shashi Kanta ki Rasoi में आपका स्वागत है। और आज देखिए ये क्या लेके आई हूँ, ये देखिए अनार। और मैं आज बताऊंगी कि अनार का जूस हमारे लिए कैसे कैसे फ़ायदे होते हैं इससे और हम इसको कैसे बनाएंगे। तो ये देखिए, ये अनार मैंने अपने भोग में लगा लिया था, आ, माता रानी को भोग चढ़ाया था, तो मैंने सोचा इसका जूस निकालते हैं और सबको थोड़ा थोड़ा करके इसे जूस दे देते हैं। तो मैंने उसको सोचा कि शेयर भी कर देते हैं। तो देखिए मैंने एक अनार ले लिया, उसको इस तरह मैं छील रही हूँ। और अनार जो है तो बहुत ही मतलब जैसे आपके हीमोग्लोबिन कम हो या खून की कमी हो उसमें भी बहुत ही ये फ़ायदा करता है। और इससे क्या होता है कि आपका भी बीपी जो हाई बीपी होता है ना उसमें भी बहुत फ़ायदा करता है ये, और, और डाइजेशन में भी बहुत फ़ायदा करता है ये, और हार्ट के लिए तो सबसे ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। आपको भूख ना लग रही हो उसके लिए भी अनार का जूस पीजिए या अनार खाइए, जैसे भी आप अनार को उपयोग कर सकते हैं। और आपके जैसे बाल वगैरह झड़ रहे हैं उसके लिए भी बहुत है, हड्डियों की मजबूत करता है, और आपकी जो स्किन होती है ना उसमें ग्लो भी ये लाता है अनार। तो अनार का जूस या अनार खाइए प्रतिदिन, ज़रूर आपको कम से कम एक छोटा ग्लास जूस पी लेना चाहिए या अनार खा लेना चाहिए। और अनार देखिए कितनी आसानी से मैं आपको बताऊंगी कि कैसे निकालते हैं। आपके पास अनार निकालने का जूसर नहीं है तो भी मैं मिक्सी से आपको बताऊंगी, एक भी बीज नहीं पिसेगा उसमें। तो मैंने सारे इस तरह से मैं एक एक करके इसके छील ले रही हूँ और छील के देखिए सारे ऐसे मैं निकाल रही हूँ इस तरह से। तो और ये देखिए शारीरिक जो एनर्जी होती है ना, शारीरिक ताकत जो होती है, हमको इम्यूनिटी पावर भी हमारा ये बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और विटामिन सी भी इसमें काफ़ी मात्रा में होता है। तो ये पोषक तत्वों का एक ये बहुत बड़ा स्रोत है ये फ्रूट, तो आप ज़रूर इसको यूज़ करिए, बच्चों को दीजिए। और देखिए मैं इस तरह से सारे छील दिए और अब इसका ही छिलका हटा दूंगी और ये दाने दाने सब निकाल के एक साथ रख लूँगी। अभी भी थोड़े बहुत बीच में है तो इस तरह से ऐसे करके करेंगे तो ये सारे निकल जाएंगे। देखिए थोड़े से और थे बीच में, तो मैंने देखा कि और लगे हुए थे, तो मैंने ये भी फिर भी ये भी सब निकाल लिया। देखिए बहुत आसानी से मैंने आराम से चेयर पे बैठ के इसको निकाला है कि जिससे कि आप आराम से इसको निकाल सकें। और ये देखिए मैंने सारा इस तरह से मैं एक एक करके सारा निकाल देती हूँ। और ये बहुत ही अच्छा होता है, ये अनार इस समय खूब मिल भी रहे हैं अनार इस समय। तो ये देखिए मैं इस तरह से सारा अनार अपना निकाल लिए और छिलके हटा दूँगी इसके। और ये देखिए और प्लेट में मैंने सब निकाल लिया। ये देखिए, ये देखिए सारे दाने निकल आए। कितने, कितना पका हुआ अनार लाल रंग का है, कितना अच्छा अनार है ये, माता रानी को चढ़ाया हुआ अनार देखिए। और इसको क्या करूँगी अभी इस, इसको देखिए इसका मैं किस तरह से निकालती हूँ। तो मैंने एक मिक्सी जार, एक मिक्सी जार ले लिया है और उस मिक्सी जार के अंदर इसको डाल दूँगी। देखिए एक मिक्सी जार बहुत आसान तरीके से मैं बनाऊँगी।
कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी बनाने में। और ये देखिए, ये मिक्सी जार ले लिया, इसी में मैं सारे अपने अनार के दाने जो हैं इसके अंदर ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ। इसी में सारे डाल दूँगी। देखिए, ये देखिए इस तरह सारे मैं अपने दाने डाल दूँगी। और जिस, और डालने के बाद फिर मैं क्या करूँगी कि इसको, ये देखिए इसको डाल दिया, ये देखिए सारे दाने हमारे आ गए हैं। तो इसको जो है पहले इसको खाली ऐसे ही ग्राइंड कर लेते हैं। तो इसको पहले ग्राइंड कर लेते हैं। तो देखिए इसको मैंने ग्राइंड कर लिया, ये देखिए अब क्या करेंगे कि इस स्ट्रेनर से छान लेते हैं। तो बड़ी वाली छन्नी लीजिए जिससे हम लोग सूप वगैरह छानते हैं, वो लीजिए। तो इस तरह से ये इसको इसमें इस तरह के हम अपना छाने के जो जितने भी बीज होते हैं ना, सारे ऊपर आ जाते हैं बीज, तो एक भी नहीं रहते इसके अंदर बीज कि आप ये सोचें कि बीज पिस जाएंगे तो ये कड़वा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। पर ज़्यादा नहीं चलाइए, जो देखिए कि रस पूरा निकल गया, बस ये सारे ऊपर से हम स्ट्रेनर पर आ जाएंगे ये सारे। देखिए इस तरह दबा दबा के हम सारा निकाल देंगे। देखिए और बिल्कुल बहुत बढ़िया इससे बन जाता है इसी तरह से, कोई भी मेहनत नहीं, कोई कुछ नहीं। और इस तरह से मैंने सारा जूस बाहर निकालती हूँ। ये देखिए इस तरह से आप इस तरह से दबा के निकाल लीजिए। और फिर मैंने सारा जूस को एक जग में डाल दिया मैंने। ये देखिए सारा जूस मैं जग में डाल रही हूँ। और कितना कलर देखिए कितना परफेक्ट आया है, एकदम बहुत ही अच्छा अनार था। तो भोग की कोई भी चीज़ होती है जो माता रानी को हम अर्पित करते हैं, बहुत ही अच्छी होती है। और देखिए इसको जो है अब मैं इसमें क्या करूँगी कि देखिए मैं इसमें कुछ ice cube डाल दे रही हूँ, जिससे ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। तो गर्मी है इस समय, तो गर्मी में थोड़ा ठंडा ठंडा अच्छा भी लगता है। और मैंने दो चम्मच इसमें suger powder भी डाल दिया है। तो दो चम्मच आप डालना चाहें डालिए, स्किप करना चाहें तो स्किप करिए, पर मैंने डाल दिया उसमें दो चम्मच suger powder डाल दिया कि अगर कुछ भी थोड़ा सा भी खट्टापन होगा तो वो भी सब निकल जाएगा और, और अच्छा सा टेस्ट लगेगा। और थोड़ा सा काला नमक डाल दिया है मैंने। तो आपके लिए अगर व्रत के लिए पी रहे हैं तो उसमें सेंधा नमक यूज़ करिए, और चूँकि मैं ऐसे ही जनरल बना रही थी इसलिए मैंने इसमें काला नमक डाला हुआ है। आप व्रत में पी रहे हैं तो आप इसमें सेंधा नमक डाल सकते हैं या बिना नमक के भी पी सकते हैं। तो ये देखिए अब मैंने दो गिलास ले लिए हैं और इसमें मैं ये देखिए सर्व कर दे रही हूँ गिलास में। ये देखिए कितना अच्छा टेस्टी लग रहा है, एकदम माउथ वाटरिंग। लालच आ रहा था कि तुरंत पी ले इसको, कूल कूल। ये देखिए इसे मैंने दोनों ग्लास में सर्व कर लिया है। अब देखिए मैं क्या करूँगी इसमें, ये देखिए है ना अच्छा। अब देखिए ये मैंने इस तरह की ये अमेजोन से एक ट्रे मंगाई थी जो इसके अंदर ऐसे छोटे छोटे बॉल बने हुए हैं, और इसके अंदर मैंने पानी के अंदर रूह अफ़ज़ा और थोड़ी सी चीनी डाल के इसके अंदर इसके अंदर रख दिया, ऊपर से दूसरी ट्रे को ढक दिया, तो ये गोल गोल बॉल निकल आया इसमें। तो इस तरह से ये देखिए ये बॉल निकला, ये बॉल मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो इससे और भी अनार का जूस जो है बहुत ही टेस्टी हो गया था। तो ये जो मैंने अमेजोन से मंगाया, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप भी मंगाना चाहें तो मंगा लीजिएगा, ज़्यादा महंगी भी नहीं है। और इस तरह से मैंने देखिए बॉल जो थे उस ट्रे में से निकाल के इसमें अपने बाउल में रख लिए हैं और ये देखिए कि करके डाल रहे हैं, ये देखिए। और इस तरह से देखिए गोल गोल निकले और कलर जो भी कलर का आप, जैसे मैंने रूह अफ़ज़ा का बनाया है, ऐसा खसखस का भी बना सकते हैं, तो मैं किसी और रेसिपी में बताऊंगी सारे कलर के बना के बॉल। और ये देखिए मैंने डाल दिया तो और ये अच्छा ठंडा हो गया और इसका बहुत अच्छी फ्लेवर भी आ गया था इसमें, बहुत ही टेस्टी ये लग रहा था पीने में, बहुत ही सबको बहुत ही अच्छा लगा सबको पीने में। तो बहुत ही इजी मेथड से हमने इसको बनाया है और बहुत ही फ़ायदेमंद ये जूस होता है। और ये देखिए ये बॉल था ना, एक एक करके मैं इसको इसमें डालती रहती। तो आप भी इसी तरह से देखिए डालिए, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। ये देखिए, ये देखिए हमारा अनार का जूस बनकर तैयार हो गया। ये अनार जो मैंने जूस बनाया है ये मैंने माता रानी को चढ़ाया था और आज उसी का मैंने जूस बना दिया है कि सब लोग को प्रसाद के रूप में ये मिल जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा टेस्टी भी है और बहुत अच्छा भी है। और मैंने इसके दानों को मिक्सी में, मिक्सी से पीसेंगे तो कोई दाने उसमें पिसते नहीं हैं, सब दाने बाहर आ जाते हैं। मैंने आपको दिखाया था तब दाने बाहर आ जाते हैं। और फिर मैंने उसमें थोड़ा सा ये सब बर्फ़ डाल के उसको ठंडा कर लिया और देखिए इसको छान लिया है, ये देखिए। और ये इसमें जो मैंने क्यूब्स डाली हैं वो मैंने इस तरह से डाली हैं। ये देखिए मेरे पास इस तरह का ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया था ये। ये देखिए इसमें मैं पानी और उसमें रूह अफ़ज़ा चीनी डाल के इसको रख दिया और इसको ऊपर से इसको इस तरह से ढक देते हैं। जब ढक देते हैं रात भर फ्रीजर में रहता है ये, तो जब हम इसको निकालेंगे इसमें तो इसमें से जो है ये देखिए इस तरह की बॉल निकल आती है। ये बॉल आप ऐसे भी खा सकते हैं और किसी चीज़ में भी डाल के खा सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए ये बॉल निकली, यही बॉल मैंने इसमें डाल दी है। ये देखिए, ये देखिए यही बॉल डाल दी है मैंने इसी में और बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। और आप भी बनाइएगा इसी तरह से गर्मियों में। और थोड़ा मैंने इसमें काला नमक डाला और थोड़ी पिसी चीनी डाली है। पसंद आए तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी करेंगे और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करेंगे जिससे न्यू वीडियो आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching.